Is Mesne Profits. Mesne Profit is again a question which is very much asked in exams. Mesne Profits. Mesne Profit का मतलब होता है नाजायज़ तरीके से प्रॉफिट कमाना, गलत तरीके से प्रॉफिट कमाना। मैं एक एग्जाम्पल से शुरू करती हूँ। सपोज मेरा, आ, मेरी कोई लैंड थी और मेरी उस लैंड पे किसी ने कब्जा कर लिया आगे। अब उस लैंड को कब्जा करने के बाद सामने वाले इंसान ने क्या किया कि उस लैंड को किसी को रेंट दे दिया और रेंट पे चढ़ा दिया। रेंट पे चढ़ाने के बाद और वो उससे रेंट कमा रहा है। उसने वहाँ से रेंट कमाते कमाते उसे काफ़ी टाइम हो गया, तो जो प्रॉफिट वो मेरी लैंड पे कब्जा करके जो कमा रहा है वो मेसने प्रॉफिट कहलाएगा। मेसने प्रॉफिट में एक चीज़ आप ध्यान रखेंगे, अगर वो उस लैंड पे वो खाली एक बंजर ज़मीन थी और उस पर रूम्स बना के रेंट पे चढ़ा रहा है तो वो मेसने प्रॉफिट नहीं कहलाएगा। यहाँ पर ये पॉइंट नोट करने वाली चीज़ है कि अगर वो उस लैंड पे इंप्रूवमेंट कर रहा है, आपकी प्रॉपर्टी पे इंप्रूवमेंट कर रहा है और then उससे प्रॉफिट कमा रहा है, that is not considered as mesne profit. Mesne profit का मतलब सिर्फ वो प्रॉफिट्स होते हैं जो कि आप वो नाजायज़ तरीके से कमा रहा है, जो चीज़ उसकी नहीं थी उससे कमा रहा है। I will read it for you. Mesne profit means the claim that a lawful owner of the property has against the unlawful possessor of the property. These profits are claimed by the true owner on the unlawful owner against the unlawful possession of property. जिस इंसान ने मेरी प्रॉपर्टी को अनलॉफुल तरीके से ओन किया हुआ है उससे मेरे प्रॉफिट्स वापस मांगना is known as mesne profits. And the unlawful possession of property, uh, for example, a tenant who refuses to evict the house after expiry of lease period, there the possession become unlawful or illegal. आप ये भी कह सकते हैं कि मैंने किसी को लीज पे ज़मीन दी हुई थी और वो ज़मीन अब खाली नहीं कर रहा है या मकान अब खाली नहीं कर रहा है, वो वहाँ रहे जा रहा है और वहाँ से प्रॉफिट कमा रहा है, that is called mesne profit. Okay.